दोस्तों, आपका छत पुराना पड़ चुका है। जैसा कि अब मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ, ऐसा छत है जिसके ऊपर ब्रिक लगा है, मतलब ब्रिक बैट कोबा है या ब्रिक बैट कोबा नहीं है और उस छत के ऊपर सीलन आ रहा है या आपके बिल्डिंग में कहीं भी सीलन आ रहा है। जैसे ये देखिए मोन्टी के ऊपर ये पूरा सीलन की वजह से इसका सीलिंग का जो पेंट है, पीओपी है, प्लास्टर है, सब गिर गया है, झड़ने लगा है। ये समस्या आ गई है तो आपको waterproofing करा देनी चाहिए अपने छत पे। यहाँ पे जो है छत पुराना है, इसके ऊपर waterproofing टोटल सेवन कोटिंग की जा रही है। पेस्ट हो गया है, लिक्विड रबर का काम इस यहाँ पे हो, होना शुरू हो गया है। फाइबर में से लगेगा। फाइबर में से ये होता है कि केमिकल की पकड़ अच्छी होती है और छत का क्रैक वगैरह नहीं आता है, जो आपको वीडियो में दिखाया था। तो छत के ऊपर है, आपको छत कितना भी पुराना हो चुका है उस पर waterproofing का काम आप ज़रूर करा लें। अगर waterproofing नहीं कराते हैं, टाइल्स वगैरह लगा देते हैं, कोटा स्टोन लगा देते हैं, तो ये समस्या नहीं ख़त्म होगी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। शुरू शुरू में तो नहीं समझ में आएगा, लेकिन जैसे बारिश के मौसम आएगा या आपके छत के ऊपर पानी फैलेगा तो वो समस्या और बढ़ जाएगी, जो आपके लिंटर को पूरा ख़राब कर देगा। ये आप देख रहे हैं, ये जो है किचन है, यहाँ पे नया नया कंस्ट्रक्शन हुआ है, इसकी waterproofing की जा रही है। पेस्ट हो गया है, टोटल तीन से चार कोट किया जाएगा। ग्लास फाइबर में इसका काम यहाँ पे शुरू हो जाएगा। ग्लास फाइबर का ये बेनिफिट होता है, केमिकल को पकड़ के रखता है, छत पर क्रैक वगैरह नहीं आने देता है। एक तरफ से पॉलीमर होता है ग्लास का। तो किचन जब भी अपना बनाइए, नया नया कंस्ट्रक्शन के टाइम ही waterproofing करा दें। पुराना हो चुका है, सीलन सीलन सीपेज की समस्या है तो आप प्लास्टर वगैरह हटा के भी उसमें waterproofing करा सकते हैं। बिना waterproofing किए आप चाहें तो सीलन सीपेज को ख़त्म करना तो ये नहीं हो सकता है, क्योंकि waterproofing ही इस, इसलिए बना है ताकि सीलन सीपेज को परमानेंट ठीक किया जा सकता है। तो नया नया कंस्ट्रक्शन हो रहा है my dear friends, यहाँ पे जो है waterproofing का काम किया जा रहा है। पूरे बिल्डिंग में waterproofing किया जाएगा, छत पर किया जाएगा, किचन में होना शुरू हो गया है, बाथरूम में भी होना शुरू हो गया है। तो यहाँ पे waterproofing करके उसके बाद टेस्टिंग भी की जाएगी। मैं आपको बहुत सारे वीडियो डाला हूँ उसके रिलेटेड, वहाँ से जाके हमारे चैनल पे आप देख सकते हैं। ये जो है बाथरूम है, बाथरूम की क्लीनिंग कर ली गई है और क्लीनिंग करके waterproofing का काम शुरू हो गया है। ठीक से क्लीन करने के बाद इसमें प्राइमर आता है, प्राइमर को लगाया जा रहा है पूरे वाल पे। इससे ये बेनिफिट होगा, प्राइमर से ये बेनिफिट होता है लगाने का कि जो डस्ट वगैरह रह जाता है या जो छोटे मोटे क्रैक होते हैं या पोर्स होता है जो पानी को एब्जॉर्ब करता है, तो ये प्राइमर उसके अंदर चला जाता है और जाके वहाँ पे ब्लॉक कर देता है। उसके बाद इसके ऊपर तीन से चार कोटिंग भी होगी, पेस्ट लगेगा, पेस्ट लगने के बाद फाइबर लगेगा, फाइबर लगने के बाद इसको बाद फिर इसको छोड़ दिया जाएगा सूखने के लिए। उसके बाद जो है टेस्टिंग भी कर दी जाएगी इसकी। तो my dear friends, जब भी आप अपना किचन बनाइए या बाथरूम बनाइए, कंस्ट्रक्शन के टाइम में उसको ज़रूर waterproofing करा दें। प्लम्बिंग के बाद इसमें waterproofing होती है। प्राइमर के बाद पेस्ट लग गया, उसको सूखने के लिए छोड़ दिया गया, जैसा कि आपको मैं दिखाया हूँ। इसके बाद जो है ये फाइबर है, फाइबर रोल का इसमें काम हो रहा है, फाइबर लग जाएगा, उसके बाद इसका का काम कंप्लीट हो जाएगा।
कुछ लोग गलती कर देते हैं, नहीं कराते हैं वाटर प्रूफिंग, टाइल्स वगैरह लगा देते हैं, प्लास्टर करा देते हैं, जो बाद में चल के उनका बहुत ज़्यादा समस्या आ जाती है। यहाँ जो है ये कमर्शियल एक तरफ से बिल्डिंग है, यहाँ पे भी वाटर प्रूफिंग का काम चल रहा है। इसका ये बाथरूम है जिसका एरिया बहुत ज़्यादा है, आपको मैं दिखा रहा हूँ वीडियो में, ज़्यादा एरिया है। यहाँ पे वाटर प्रूफिंग की जा रही है। इसमें भी तीन से चार कोट होगा, फाइबर मेश लगेगा। एक रोल लग चुका है, साइड में एक और रोल जो है अभी लगना शुरू हो जाएगा, उसके बाद सूखने के लिए छोड़ दिया जाएगा। जब ये सूख जाएगा उसके बाद यहाँ भी टेस्टिंग की जाएगी। तो एक बिल्डिंग में कहाँ कहाँ पर वाटर प्रूफिंग होती है, जैसे सामने ये बिल्डिंग है, ये परफेक्ट परफेक्ट टाइम है वाटर प्रूफिंग कराने का, जब प्लास्टर होने से पहले। तो जब भी आप नया नया कंस्ट्रक्शन कराइए उसमें वाटर प्रूफिंग ज़रूर कराते हैं। ये जो एरिया है गुड़गांव का डीएलएफ है, यहाँ पे कमर्शियल बिल्डिंग बन रही है, तो इसके अंदर वाटर प्रूफिंग का काम चल रहा है। ये वाटर प्रूफिंग का फाइबर लग गया है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाएं, और सूखने के लिए छोड़ दिया गया है। और जब सूख जाएगा उसके बाद।